भारत में मक्के की खेती में सीमांचल ने अपनी अलग ही पहचान बनाई है। पिछले साल कोरोना की वजह से मक्के की फसल की काफी कम कीमत मिली थी, लेकिन इस साल मक्के की कीमत पिछले साल की तुलना में ज्यादा मिल रही है। पूर्णिया में मक्के का भाव इस बार चौदह से पंद्रह सौ रुपए प्रति क्विंटल है। रेलवे के रेक से इस मक्के के पैदावार को विशाखापट्टनम ले जाया जा रहा है। रेलवे रैक में मक्के की लोड करने में तीन सौ से ज्यादा मजदूरों को भी हर रोज काम मिल रहा है। लॉकडाउन के वक्त में अपने शहर में ही काम मिलने से मजदूरों को बड़ी राहत मिली है। पूर्णिया रेलवे जंक्शन पर काम कर रहे ये श्रमिक संकट के इस दौर में रोजगार मिलने से काफी खुश हैं।
रोजगार मिल रहा है, अच्छी तरह मिल रहा है।
कहाँ मिल रहा है?
पूर्णिया जंक्शन।
क्या आप कर रहे हैं यहाँ पे?
यहाँ मकई ढुलाई कर रहे हैं।
मकई ढुलाई कर रहे हैं, Railway में डाल रहे हैं।
Yes sir. हाँ,
कितना मिलता है?
क्या फायदा हो रहा है?
फ़ायदा यही है कि रोज़गार मिल रहा है हम लोग को। बेरोज़गारी के टाइम में रोज़गार मिल रहा है, इससे बेहतर क्या होगा।
अच्छा, तो मतलब कितने मजदूर यहाँ पर काम कर रहे हैं?
साढ़े तीन सौ लगभग।
तीन साढ़े तीन सौ।
हाँ,
खुश हैं आप लोग?
यस।
इस साल में पहला रेक है।
और इस साल का पहला रेक है मकई लोडिंग का।
क्या नाम हुआ?
विजय कुमार।
और यही नहीं लगता मकई लोडिंग तो फिर क्या करते हैं?
भूखल रहता और क्या कर।
क्या भटकते हैं और कहीं जाते हैं, कहीं काम खोजते हैं।
वहीं एक श्रमिक ने बताया कि यहां काम मिलने से उनके परिवार का पेट पल रहा है। अगर ये काम नहीं मिलता तो खाने के लाले पड़ जाते।
मेरा नाम मनोज कुमार महतो। लॉकडाउन में अभी भी फ़िलहाल मजदूर को तीन सौ लगभग मजदूर को काम यहाँ अच्छा ढंग से ही चल रहा है। और हम सरकार से यही आवेदन करता हूँ, बहुत खुश हैं हम लोग, मजदूर मिलता है, मजदूरी भी मिलता है सही ढंग पर, और लगभग दो तीन सौ आदमी काम का मजदूर करता है।
क्या नाम हुआ?
मेरा नाम मनोज कुमार महतो।
वहीं रेलवे के रेक से मक्के की ढुलाई होने से किसानों को अच्छी कीमत मिल रही है। मक्का उत्पादक किसान ने बताया कि पिछले साल से इस बार हर क्विंटल पर पाँच सौ रुपये ज्यादा कीमत मिल रही है। उन्होंने फसल की अच्छी कीमत मिलने पर खुशी का इजहार किया है।
किसान को इस बार अच्छा रेट मिल रहा है।
हम्म
अभी मोटा मोटी चार से पाँच सौ रुपया क्विंटल पिछले साल से अधिक रेट मिल रहा है।
हम्म
ये एडिशनल बेनिफिट है किसान को। पिछले साल जो है रेट कम मिल रहा था तो लागत भी नहीं मिल पा रहा था किसान को। इसे
तो अभी क्या पर क्विंटल क्या मिल रहा है?
अभी चौदह सौ से पंद्रह सौ के बीच रेट चल रहा है मकई का।
पिछला साल वाला बता दीजिए।
कहाँ के किसान हैं आप?
हम यहीं पूर्णिया के किसान हैं।
अच्छा, तो खेती कितना मक्का इस बार डाले हैं?
हाँ, डाले हैं।
अच्छा, खुश हैं?
हाँ, खुश हैं, रेट अच्छा मिल रहा है तो किसान खुश होगा ही ना।
वहीं रेक लोड करने पर व्यापारी सुरेंद्र भगत ने बताया कि मक्के की फसल की कीमत अच्छी मिल रही है और इसके साथ ही श्रमिकों को अपने शहर में ही काम भी मिल रहा है। भगत ने बताया कि रेलवे की वजह से ही किसान को पिछले साल के मुकाबले तीन सौ से चार सौ रुपए ज्यादा भाव मिल रहा है।
रेट तो देखिए पिछले साल तो बहुत कम था, यही कोरोना के समय में पिछले साल हज़ार ग्यारह सौ था, इस साल साढ़े चौदह सौ से पंद्रह सौ है।
और मजदूरों को भी रोजगार मिल रहा है क्या
मजदूरों का तो रोजगार मिल ही रहा है,
बड़े पैमाने पर?
हाँ बड़े पैमाने पे है। चूँकि किसान जिनको पैसे की ज़रूरत है वो कुछ कुछ माल ला रहे हैं, सभी तो नहीं आ रहे हैं, लेकिन जिनको ज़रूरत है वो आ रहे हैं।
ये कहाँ जा रहा है ये मक्का?
ये मक्का विशाखापट्टनम जा रहा है।
अच्छा, ये पूर्णिया का मक्का है।
जी, पूर्णिया का मक्का है, सभी लोकल किसान का मक्का है।
क्या नाम हुआ आपका सर?
और सबसे बड़ी बात है कि इस साल, पिछले साल यही मक्के हज़ार से ग्यारह सौ था कोरोना के टाइम में, इस साल साढ़े चौदह सौ से पंद्रह सौ है। मेन बात ये है, ये बहुत अच्छी है।
हम्म हम्म।
इसका कारण यही है कि पिछले साल पाँच छः बिचौलिया जो है मिल करके रेलवे में धांधली किया था और रेलवे समझ नहीं पाया, तो वो लोग उसका मौका का फ़ायदा उठा के सारा स्टेशन में पाँच छः आदमी मिल के ही पूरा बिहार को घेर लिया था। लेकिन बाद में पिछले साल जब रेलवे एक्टिव हुआ तो इस साल रेलवे काफ़ी चौकन्ना है, काफ़ी एक्टिव है। ये किसान को अगर तीन सौ चार सौ रुपया कुंटल आज फ़ायदा हो रहा है, तो ये हमारे एन एफ रेलवे के मालेगांव डिवीज़न, मालेगांव जोन और कटिहार डिवीज़न का ये बलिदान है जो किसान को आज तीन सौ से चार सौ रुपया कुंटल ज़्यादा भाव मिल रहा है।
सीमांचल के लाखों किसानों के लिए मक्के की फसल वरदान साबित हुई है। हालांकि पिछले साल मक्के की अच्छी कीमत नहीं मिलने से किसानों को बड़ा नुकसान उठाना पड़ा था, लेकिन इस बार चौदह से पंद्रह सौ रुपए का भाव मिलने से किसानों को राहत मिली है। साथ ही लॉकडाउन के संकट में श्रमिकों को भी रोजगार मिला है। पंजाब केसरी टीवी के लिए पूर्णिया से अमित कुमार की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।